हाय गाइस, सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि अपडेट पहले आपको मिले। ये बिल्कुल फ्री है। आज का वीडियो का टॉपिक है how to differentiate between male and female zebra danios. ये फ़िश में male and female find out करना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि मेल एंड फीमेल सेम ही दिखता है कलर में भी और साइज में भी। इसकी वजह से male and female find out करना डिफ़िकल्ट हो जाता है। बट थोड़ा साइन है, इसे देखकर आप मेल एंड फीमेल में डिफरेंस फाइंड आउट कर सकते हैं। ये तभी आसान होती है जब ये फ़िश एडल्ट हो जाती है। जब ये फ़िश टू इंचेस तक हो जाती है तब ये फ़िश एडल्ट हो जाती है। उसके बाद ही आप आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्या आपके फ़िश, क्या ये zebra Danios मेल है या फीमेल है। उसके बाद ही आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसके पहले नहीं। एडल्ट होने के बाद ही आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा मेल एंड फीमेल के डिफरेंस का। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So guys, welcome to Aqua Station my YouTube channel. Guys, इस चैनल पे मैं आपको फिश रिलेटेड बहुत सारी जानकारी देता हूँ, आप कैसे फिश को केयर कर सकते हैं, कैसे फिश को ब्रीड कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पांच चीज़ों को देखकर आप आसानी से बता सकते हैं मेल और फीमेल का डिफरेंस, वो भी एडल्ट होने के बाद। सो गाइस, अभी इन पांच पॉइंट को मैं अभी ब्रीफली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जो नंबर वन पॉइंट है वो है shape. जो मेल है वो उसका बॉडी स्लिमर होता है, मतलब मेल पतला होता है, और जो फीमेल है वो फैटी और मोटा टाइप का होता है। Due to the presence of egg in her belly female थोड़ा सा फैटी टाइप का होता है। और जो नेक्स्ट डिफरेंस है वो है साइज। ये डिफरेंस हर एक फिश में भी कॉमन है। जो मेल है वो थोड़ा सा छोटा होता है फीमेल से, और जो फीमेल है वो मेल से थोड़ा सा बड़ा होता है। ये हर एक फिश में भी कॉमन पॉइंट है। जो थर्ड पॉइंट है वो है कलर। आप पिक्चर में देख सकते हैं जो मेल है ना उसका जो स्ट्राइप है वो ब्राइटर है। स्ट्राइप मतलब जो हॉरिजॉन्टल स्ट्राइप उसका बॉडी से रन कर रहा है, ब्लू कलर का स्ट्राइप, वो ब्राइटर है। और जो फीमेल है उसका वो स्ट्राइप मतलब ब्राइटनेस कम है उस स्ट्राइप का। ये था आज का हमारा वीडियो का थर्ड पॉइंट। और जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है fins. आप पिक्चर में देख सकते हैं जो मेल है उसका सब फिन ही लंबा है। सब फिन मतलब जो डॉर्सल फिन है, जो एनल फिन है और जो टेल है वो मेल का इलोंगेटेड है, और जो फीमेल है उसका शॉर्ट है। ये भी एक डिफरेंस है। ये जब फिश जब एडल्ट हो जाता है तब ये साइन आपको दिखाई देगा, उस, उससे पहले नहीं। आज के इस वीडियो का जो लास्ट पॉइंट है और जो नंबर फाइव है वो है Breeding behaviour. ब्रीडिंग सीजन में जो मेल है वो फीमेल को चेस करेगा। मेल फीमेल को चेस करता है टू फर्टिलाइज द एग. जब मेल फीमेल को चेस करेगा तब फीमेल एग को रिलीज़ करेगा और तब उस टाइम भी मेल एग को फर्टिलाइज करेगा। ये था आज का लास्ट पॉइंट। सो गाइस, आज के लिए वीडियो इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।